हेलो बच्चों, मैं पूर्व भैया आपका वेलकम करता हूं on behalf of Vidyamandir classes. स्वागत है आपका हमारे 90 डेज चैलेंज में। तो बच्चों आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स का बड़ा अच्छा क्वेश्चन। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स मतलब इलेक्ट्रोस्टैट्स और MEC, magnetic effect of current, इन दोनों चैप्टर का कॉम्बो, जिसमें यह बोला जा रहा है कि आपका एक पार्टिकल है जिसका मास m है और चार्ज q है, उसको हमने एक वेलोसिटी v नॉट दे दी किधर की तरफ, जे कैप की तरफ। देखिए पढ़िए, और इसे हमने छोड़ दिया कहां पे, एक ऐसे जगह पे जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है, ई नॉट आई कैप है, आई कैप डायरेक्शन में एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, और B equal to B naught I cap, यानी एक्स एक्सिस में ही मैग्नेटिक फील्ड भी है। अब आपको ये बताना है कि उस स्पीड ऑफ द पार्टिकल जो होगी वो डबल कितने समय के बाद हो जाएगी, और आपके पास ये चार ऑप्शंस है जिसमें से एक आंसर है। कैसे सॉल्व किया जाए इस क्वेश्चन को, तो यहाँ पे अगर हम देखें ये हमारा एक्स वाई जेड एक्सिस है, तो इसको मैं एक्स एक्सिस लिखता हूँ, इसको मैं लिखता हूँ वाई एक्सिस, और ये हमारा है जेड एक्सिस। अगर हम यहाँ पे देखें कि हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड है तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड भी इधर की तरफ है, हमारा मैग्नेटिक फील्ड भी इधर की तरफ है, और जो बॉडी है उसके पास इनिशियल वेलोसिटी इधर की तरफ है वी नॉट जे कैप। अब हम राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल करते हैं, है ना, जा ऊपर है। पहले हम बात करते हैं कि इसकी मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, मैग्नेटिक फील्ड मैग्नीट्यूड में चेंज लेके नहीं आएगा, पाथ में चेंज लेके आएगा। तो ये वी ऊपर है, बी इधर है, वी क्रॉस बी, थंब किधर आ रहा है, अंदर की तरफ। तो आपको यह समझ में आ रहा है कि आपका जो चार्ज है वो वाई जेड प्लेन में सर्कुलर मोशन करेगा, हाँ या ना, यस और नो। तो यहां पे आप ये समझें कि वी क्रॉस बी करके थंब अंदर आया तो हमारा पार्टिकल जो है वो वाई जेड प्लेन में सर्कुलर मोशन करेगा, और साथ ही साथ इसके पास एक्स डायरेक्शन में एक वेलोसिटी है, वो किसकी वजह से आएगी, वो आएगी इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से, जिसकी वजह से वो ऐसे घूमेगा। तो वो ऐसे भी घूमेगा और आगे भी जाएगा, तो उसका मोशन एक ऐसा हेलिक्स बनेगा विथ इंक्रीजिंग पिच, जिसकी पिच बढ़ने लगेगी, यस और नो। बट उतने डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है हमें, क्योंकि क्वेश्चन बस ये पूछ रहा है कि कितने टाइम बाद डबल हो जाएगा। तो वाई जेड प्लेन में अगर सर्कुलर मोशन है तो आपको ये भी याद होगा कि जब यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में आप चार्ज को प्लेस करते हो और परपेंडिकुलर होता है, तो उस केस में आपको सर्कुलर मोशन का पाथ होता है और जो मैग्नीट्यूड होता है उसमें कोई चेंज नहीं आता है। सो वाई जेड प्लेन में सर्कुलर मोशन होगा और साथ ही साथ there will be no change in speed, किसमें, अलोंग Y Z axis. तो स्पीड में चेंज आएगा किसमें? सिर्फ और सिर्फ एक्स एक्सिस में। किसकी वजह से? वो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से। तो हम ये देख रहे हैं कि कुछ देर के बाद आपको बोला जा रहा है वेलोसिटी डबल हो गया। तो जब वेलोसिटी डबल होगा तो टू वी नॉट का जो स्क्वायर होगा it will be equal to V naught square plus V x square. अब बोलोगे भैया ये कैसे लिखा आपने? तो मेरा पार्टिकल जो है वो वी नॉट स्पीड से इसमें घूम रहा है, तो ये तो हमेशा वाई जेड प्लेन में ही है, और एक्स डायरेक्शन में इसकी वेलोसिटी बढ़ रही है, किसी एक पॉइंट पे जाके वो वेलोसिटी कैसी हो गई? वी एक्स हो गई। तो जो वी नॉट है और वी एक्स है, क्या वो हमेशा परपेंडिकुलर रहेगा? बिल्कुल। कोई भी वेलोसिटी अगर वाई जेड प्लेन में हो रही है और आप पार्टिकल को एक्स की तरफ मूव करवा रहे हैं तो दोनों आपस में परपेंडिकुलर होंगे ही होंगे ना। अब जब दोनों आपस में परपेंडिकुलर हैं तो हम क्या देखेंगे कि अगर ये आपका वी नॉट होगा तो उस समय इधर वाला क्या होगा? वी एक्स होगा, और इन दोनों का जो रिजल्टेंट है वही होना चाहिए ना two V naught, velocity doubled. तो यहां पे अगर देखें हम तो two V naught square must be equal to V naught square plus V x square, हाँ है ना। यहां से सॉल्व कीजिए, four V naught square equal to V naught square plus V x square, और अब अगर हमने सॉल्व किया तो वी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? Four V naught square minus V square is three V square root three times of V naught. Yes और नो? अच्छा, अब क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन पूछ रहा है कितने टाइम के बाद डबल हुआ, तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन वेलोसिटी ये आ गई। What was initial velocity in horizontal direction? U x क्या है? Zero. What is the acceleration of the charge? It will be only due to the electric field, which is how much? Which is equal to Q E upon M. तो हमारे पास बेसिकली इस भी, ये भी एक्स में, तो हमारे पास फॉर्म क्या आ गया? हमारे पास फॉर्म ये आ गया कि V x will be equal to U x plus A x into T. ये वो टाइम में है जिसमें जो वेलोसिटी है वो यू एक्स से वी एक्स तक गेन किया है। यहां से क्या आ गया फंक्शन आपका? Root three V naught will be equal to zero plus Q E by M into T, root three M V naught upon Q E. This is your final answer. So कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन सी है ना। तो ये रिजल्ट में बेसिकली आपका दोनों का इस्तेमाल हुआ है, तो आपको दोनों चीज याद रखनी पड़ेगी कि इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सेलरेट करता है, मैग्नेटिक फील्ड जो है वो पाथ में चेंज लेके आता है, क्योंकि जो फोर्स होता है वो हमेशा परपेंडिकुलर होता है, उसकी वजह से there is no change in magnitude of velocity only in the direction. तो ऐसे क्वेश्चन के लिए हमारे साथ बने रहिए बच्चों, हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आपको 90 डेज चैलेंज में मिलते रहेंगे। Thank you.